Welcome back to my channel TanuKshaa. तो स्वागत है आपका मेरे चैनल TanuKshaa में। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आ गई हूँ वड़े की Recipe, और ये Recipe बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। बच्चे तो इसे उंगलियाँ चाट चाट के खाते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने ले लिया है चने की दाल, दो कटोरी चने की दाल मैंने ली है, उसे भिगा लिया था दो घंटे पहले। और अब इसमें से सारे ही पानी को मैंने निकाल दिया है और इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे जार में। तो सारे ही दाल को मैंने जार में ट्रांसफ़र कर लिया है और ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें ऐड कर लेंगे जीरा। तो एक चम्मच मैंने जीरा ऐड करा है और यहाँ पे हरा मिर्चा ऐड करेंगे। आप चाहें तो मिर्चा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे प्याज ऐड कर लेंगे। प्याज की क्वांटिटी जितना ही ज़्यादा आप रखेंगे उतना ही ये अच्छा बन के रेडी होता है। और यहाँ पे एक टमाटर ऐड किया है और टमाटर ऐड करने के बाद बस यहाँ पे ऐड कर लेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक। तो मैंने एक और आधा चम्मच नमक ऐड किया है और नमक ऐड करने के बाद बस इसका बना लेंगे पेस्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो पेस्ट है वो किस तरह से बन के रेडी हुआ है। तो बस अब चलते हैं आगे की तरफ। इसको मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है एक प्लेट में, आप एक बाउल में ट्रांसफ़र करिएगा, मैंने गलती से एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया था। तो बस इसमें ऐड कर लेंगे ऊपर से अजवाइन। अजवाइन को आप क्रश करके डाल सकते हैं, मैंने ऐसे ही डाला है। और सारी ही चीज़ों को मिक्स करने के बाद मुझे याद आ गया था कि मुझे बाउल में इसे ट्रांसफ़र करना है, तो बस मैंने इस बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर दिया था। और ट्रांसफ़र करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी दाल की मिक्सचर कितना बढ़िया बन के रेडी हुआ है। बस यहाँ पे इसको तल लेंगे। तो तलने के लिए मैंने यहाँ पे कुकिंग ऑयल का यूज़ किया है और इसको तल लेंगे, लो फ्लेम पे तलेंगे। और तेल गरम करने के लिए तेल को बहुत ही अच्छे से गरम कर लेना है, नहीं तो ये टूट जाएगा इसमें जाते ही। तो बस यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे जितने भी वड़े हैं ना वो पीछे से पक गए थे। तो इसको पलटने के लिए मैंने नाइफ़ का यूज़ किया है और इसे मैं पलट लूँगी। और पलटने के बाद इतना बढ़िया ये बन के रेडी होगा, इतना टेस्टी सा, बाहर से अंदर से सॉफ्ट और बाहर से थोड़ा सा टाइट ऐसा होगा ये। तो बस आप देख सकते हैं इसमें से मैंने सारे ही वड़े को निकाल लिया है इस तरह से। और इसी तरह से आप सारे ही वड़े को तल लेंगे और तलने के बाद आप इसको किसी भी चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होता है ये और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं।